हेलो मेरे प्यारी दोस्तों कैसे हो आई होप आप लोग मस अच्छे होंगे आए देखते हैं आज चटपटी और खटी मिठी और बहुत ही टेस्टी लाजबाब चटनी जो की टामाटर और जायकरी यानी गूट से बनाए हैं हम और कलर में देखी कितना प्यारा लग रहा है ज कभी भी मतलब बिना फ्रीज के भी अभी ठंडी चल रही है ना बिना फ्रीज के भी आप इसको स्टोर कर सकते हैं तो दोस्तों यह इतनी ज्यादा मैं पानी जला दूंगी ना इसके तो बिल्कुल भी पानी नहीं रहेंगे तो यह चाहे जितने टाइम तक आप रख सकते हो तो आप इस तरीके से मेरे बताए हुए पर सारा फॉलो कीजिएगा तो आपको बहुत ही गजब का लगेगा खाने में तो पूछी इमत एक्चुली मेरा बेटा है तो वो टीफिन में कभी आचार नहीं जाना पसंद करता तो मैंने सोचा कुछ ऐसा बनाओ जो दो-चार महिने यानि एक-दो महिने चले और मेरे बेटे को पसंद आए और वो हमेशा इससे पूरी पराठे खा सके तो आईए देखते हैं कैसे बनाते हैं मैं थोड़ा बनाओंगी आप जादा भी बना सकते हो यहां मैंने दो-चार मैंने लिया है टमाटर रेड वाली क्योंकि ठंडी में यहां बारि यहां बहुत सस्ते टाइब के टमाटर मंगेट नहीं मील रहा है तो आप बंणा सकते हो यह चीज मैंने मीरचा लिया तो जो तीखी हो जो अगर बड़ों के लिए बना रहे हो तो तीखी आप बना सकते हो जैसा कि मैंने कहां मैं अपने बेटे के लिए वरा रही हूं तो मैं तीखा कम डालूंगी इसमें तो यहां चार मैंने नीचे देखे कड़ाही में ऐसे ओइल लगा दिया आप कोई भी अब मैंने इंडेक्शन कर दिया है चालू आपको यह तेज आच शुरुआत में रखना है फिर दीमी तम स्लो आच में तो यहां दो मिनट तक दो से तीन मिनट तक मुझे इसको पकाना है आप पाच मिनट भी कर सकते हो मतलब जब तक आपका ऐसे एदम सोंधा पन ना लगे ख इसको ऐसे सोंधा करूंगे तो सोंधी वाली चटनी जो होती है उसकी फ्लेवर ही कुछ होती है और सबसे बड़ी बात ही है कि लॉंग लाश्टी यानि बहुत ज्यादा टाइम तक चलती है और दोस्तों आपने नोटिस किया मैंने टमाटर पे के ऊपर मैंने डाला था नमक जो कि नमक स्वाद अनुसार नहीं सिर्फ ऐसर डाल दिया तक टमाटर जल्दी गल जाए और इस चटनी में मुझे खटी मिठी के साथ थोड़ी नमक का भी फ्लेवर देना है मैं मीठा मैने इस करने के लिए तो यहाँ पर देखे मैं सारा टमाटर निकाल दे रही हूं और होने के बाद आप छिलका उतारिए इसका छिलका मतलब रहता है तो अच्छा ग्राइंड नहीं होगा तो दोस्तों यह चिलका निकाल दे रही हूं मैं बाहर और यह मीर्चा का डिन्ट गटलिया तोड़ दूँगी दोस्तों और जो यह लाहसन है तो लाहसन का भी मैं छिलक आप चाहिए चिलके उतार कर डाला ना रही होँ तो आप पकने के वाद कीवाद चिलका उतार दीजिएकश को यहाँ बहूं करूंगी है अवbenद जो यह मेरी रेपि बहुत ही चक पसा यह अच्छी है आप दो पूड़ी पराठी या कोई भी ऐसे रेस्पी से साथ रेस्पी के साथ खा सकते हो और बहुत ही टेस्टी लगेगी और आप अगर मेरे बताए हुए अनुसार पर फालो करेंगे तो आपका बहुत ही लंबा टाइम तक चलेगा बिल्कुल भी स्मेल या कोई ऐसा नहीं आएगा और इसमेल लाए और लांग लाश्टिक हो तो इसके लिए मैं लाश्ट में आपको एक ट्रिक बताऊंगी तो यहां पे देखिए दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा तो यहां पे मिक्सर में मैं पूरा डाल दी हूँ लेकिन दोस्तों आप थोड़ा-थोड़ा करके दालिएगा नहीं तो अगर मिक्सर में ज्यादा टामाटर रहेगा तो अधकन फेक भी देता है चलते टाइम मिक्सर तो यहां पे देखिए मैंने पीस के गुट निकाल दिये बिल्कुल भी गुटलिया नहीं है दम सिंपल तो यहां पे देखिए बहुत ही हलकी है जब अभ इसी घी से थोड़ा खुश्बू और शाइन दोनों ही आते है तो यहां पे दो मैंने ले लिया है लॉंग और चार मैंने ले लिया है मरिच यानि मरिच को क्या बोलते है ना ब्लैक पेपर तो यहां पे मैंने ले लिया है तो कूट दिया है अच्छे से दरदरा नहीं कूट दिया है जिल्बट्टे पे फिर अभूबतार डाल दिया है उसी घी में तड़के के तरीके से अब मैं जो पीस के रखियू ना टमाटर वाली चटनी वो मैं इसकड़ाही में डालके फिर से अच्छे से चलाओंगी से तीन चार पांच मिनट तो लगी जाए गए थे तो यहां अब इसी कलंगी में डाले हूं मतलब चटनी जब मेरा ऐसे सूखा होने लगा तो मैं उसी कल्ः में डाल दी हूं गूड तो गूड दोस 두 ऐसे आप डा जैसे कि मतलब कोई भी जो भी घर का हो बाहर का हो हो वह गूड के उपर आपका प्लेवर पसंट मलभव हो सकता है आप तो चटनी की स्वाथ चेंज हो जाएगी लेकिन आप गूर अच्छे क्वाल्टी मिलेंगे ना तो आपकी बहुत ही अच्छी होगी अगर गूर ना हो तो आप शक्कर डाल कर भी बना सकते हो वो तो सबसे बेश्ट है यहां लॉंग लाश्टिक रखने के लिए दोसों जैसा क कि मैं बताई थी एक टिक तो यह नीबु का प्रियोग कर रहे हो तीन से चार चमप नीबु का रस आप ज्यादा टाइम तक रंग न चाहों तो कर सकते हो और एक से दो चमपमच में यहां पे नीबु का रस डाल रहे हो इससे क्या होगा दोस्तों किसे खट्टापन होगा प दालकर गूर आप खुब अच्छे से चला दीजिए उसको तीन से चार मिनट फिर पकाईए और यहां पर फिर उतार दीजिए यह देखिए जरी रेस्पी जो है बहुत ही अभी गरम है तब इतना ज्यादा अभी मतलब ऐसे आपको लग रहा है डीला लेकिन जब अभी ठंडा हो जाएगा ना और गाड़ी होगी तो यहां पर दोस्तों आपको देखने में खुदी लग रहा होगा बहुत ही टेश्टी और मैंने डाला तक चुटकी भर फूट कललर तो दोस्तों देखिए यह फूट कललर साथ पे गूड साथ पे अगर आपको पसंद ना हो फूट कलल तो पैसी लगी दोस्तों बताईएगा हमको ये चट्नी आके आगे आप जैम, कैचप हर चीज भूल जाएगे तो एक बार इस तरीके से ट्राइ किजिएगा सोंधी वाली टमाटर की चट्नी और गुण की चट्नी बहुत ही पसंद आपको आने वाली है अगर पसंद आए दोस्तों तो हाज और के भी निती है कि नीलूज स्वीट किचन को सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, सस्क्राइब कीजिए, कमेंट जरूर किया करिए और मैं कोसिस यही करती हूँ को आपको अच्छे सच्छे रेस्पी दे सकूँ फिर मिलती हूँ ने इस्ट वीडियों तैंक्यू